लोकसबमा स्वास्त मंत्री निवेदन आपशे मंसूख मांडविया लोकसबमा निवेदन आपफाना आशे तो वधिता जता कोरुणा ना केसने लईने जे स्थिती सर्जाएशे त्यानी समिक्षा करवामा आवशे तो देशमा कोरुणा नी स्थिती अंगे मंसूख मांडवि कोविड के केस और कोविड मुलत्यू की खबरे चप रही है। नेशनल हैल्ट मिशन, राज्यापदा, प्रतिकरिया कोष, इमर्जंसी कॉविड रिस्पोंज पेकेज और प्रदानमंद्र आईश्रमान भारत हैल्ट इंफ्रस्ट्रक्टर मिशन के इत्यादी से राज्यों को वित्ती सहायता प्रदान करके राज्यों को कॉविड के टू याने की 220 करोड कोविड वेक्सिन के ठीके लगा कर कितिमान स्तापित किया है जिसमें पात्रता वाले 90 प्रतिशत आबादी को दोनों ठीके लग चुके हैं और 22.35 करोड आबादी को प्रिकोशन डोज भी दिया जा चुका है कोविड 19 के नीमन में चल रहे लगातार प्रियत्मों के अंतरगात और विशो में बढ़ रहे कोविड के केसों को देखते हुए केंद्री स्वास्ताई मंत्रा नाई वेश्विट सिति पर नजार रख रहा है कोविड 19 के बदलते वेरियंट से सारवजनिक स्वास्ताई के सामने जो चुनवतिया पेदा हो रही है उस पर सरकार लगातार कदम उठा रही है राज्जो को भी स्तानी स्तर पर सामुदाई प्रिग्रानी बढ़ाने के लिए और कोविड को नियंतरित करने के लिए सलाह दी जा रही है राज्जो को जिनोम सिक्वंसिंग बढ़ा कर सभी पोजिटिव केसों का जिनोम सिक्वंसिंग करने की सलाह दी गई है जिस से अगर देश में कोई नया वेरियंट आता है तो समय से उनकी पहचान कर सारवजनिक स्वास्ते के लिए कड़ा कड़ा उठाया जा सके आने वाले तोहार और नये साल को ध्यान में रखते हुए राज्यों को सतर्क रहकर लोगों का मास्क पहणना हैंड सनिट्राइजर करना रिस्पायरेट की हाईजिन का ख्याल रखना और सामाजयत दूरी बनाये रखने की जागरुत्ता दाने चाहिए राज्यों को कोविड वेक्सिन की प्रिकोशन डोज बढाने पर और लोगों को प्रिकोशन डोज की अहमियात के प्रती जागृत्ता लाने के लिए भी कदम उठाना चाहिए आंतराष्टी हवाय अड़े पर विदेश से आने वाले हवाय यात्रियों के 2% कोविड आर्टी पीसियार रेंडम संप्लिंग भी आज शरू कर दी गई है मानि प्रदान मंद्री सीरी मोदी जी के समत मेत्रूत्रों में भारत पहले से ही अमल में टेस्ट, ट्रेक, ट्रीट, वेक्सिनेशन, कोविड एप्रोप्रेट बेहवियर का पालन नीती के साथ कोविड मेनेजमेंट कर रहा है उसे आगे भी चालू रखेंगे इस वेश्विक महामारी के नीमन, नीयंत्रण के लिए हम संकल्पित है और इसके लिए सभी आवश्चक कदम उठाए जा रहे हैं मैं सदन के सभी साथियों से सरकार के इन प्रयासों में सहयोग चाहता हूँ सभी माननी संदर्शन लोगों की बीच में जागुत्त लाएं कि वेश्विक महामारी अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है और हमें कोविड वैक्सिन का प्रिकोशन रोज लगाने के उपरान सभी को सतत रहकर कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना चाहिए हमारा दुश्वन कोविड वाईरस समय समय पर अपना सुरूप बदल रहा है और हमें एक साथ मिलकर ड़ड संकल्प के साथ उसके खिलाप अपनी सामुईक लड़ाएं जारी रखने की लगाता जरूरत है भाग के पिछड़े पन की और मैं आपका ध्यान आकर सित करना चाहता हूँ यह भाग मेरे लोगसभा चेत्र में आता है इस चेत्र में सिक्षा की स्थिति अत्यांत दुरलक्षित है जबकि वास्तख में प्राचीन समयसे ही शंपुण्षित हमारी प्राचीन सिख्षा्ष्ण ता सामाजिक निती नियमों क्यों लोग सबमा स्वास्यमंत्री मंसुख मांडवया निवेदन आप्यू तो देसमा कुरुणानी स्थी अंगे तेमने निवेदन आप्यू तेमने कहिऊ के किटलाग देशुमा कुरुणाना केसुमा वदारो जुवा मड़े उश्वे तो सरकार नी तैयारियों अंगे मंसुख मा निवेदनाप्ता कहुछे कि लोकोई मास्क सानिटाइजन ओप्यों करवा जुया साथ है जो सोशल डिस्टन्स नो पालन करवा माठे पन कहवा मावेश्चे तो देशमा कोरुनानों खत्रों वधुतों जाएश्वे तैने लेईने समिक्षा हाथ दर्वा मावेश्चे कि टला माम स्थिती ने नियंत्रण माराखो माटे तके दारीना पगला लेवा माटे निप्रण बहेंतरी आप्वा मावेश्चे तो सरकाल द्वारा तमाम सैयार्यों करवा मावेश्चे ते अंगे नी ज्यानकारी मंसुक मांडवे आप्वेश्चे तो लोकसबमा स्वास मंत्री मं सुख मांडवयाए निवेदन आपीशुए। देशमा कोरूनानी स्थिति अंगे नी जानकारी आपीशुए। साथेज मास्क सानिटाइजर नो प्योग करवा असाथेज लोकोने सोशल डिस्टंस नो पालन करवा मांटीनू कहुशुए। तो पिटलाग देशोमा कोरुनानी स्थिती वदू विकर्ट बनी श्रे तेउ निवेदन आपेशे तो चिनमा मोटी संख्यामा कोरुनाना केस नंधर्याच्रे तेउ निवेदन मन्सु कमांडवे आपेशे झाल झाल झाल